मेरे प्रियमित्रों आप सब को देख करके मुझे बड़ी ही खुशी हो रही है और मैं आप सब का भिवादन हमारे प्रभु और उद्धार करता येश्य के नाम में करती हूँ आज हम एक ऐसी चीज़ के बारे में मनन करने जा रहे हैं जिसकी हमें प्रति दिराव शक्ता होती है वह है आर्थिक आशिश है आज बहुत से लोग है जो रो रहे है मेरे पास कोई नौकरी नहीं है प्रति दिन हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है हम क्या करें क्या आप भी ऐसा ही रो रहे हैं प्रति दिन बस रोना और आशु पोचना है और प्रति दिन हमेशा बार बार बस तकलीफे और तकलीफे ही आ रही है मैं क्या करूँ कौन आकर मेरी सहता करेगा पहला तिमोती 6 और वचन 13 में यह खुबसूरत वचन है जहां लिखा है परमेश्वर हर एक चिज़में बहुतायत से देता है कि हम उसका आनन ले यह कितना ही अध्भूत और सुन्दर वचन है आपको इस प्रतिग्या का दावा करना है हम नहीं जानते कि हम कैसे परमेश्वर के वचन से उसके आशिशों का दावा करें और इसलिए आज हम परिशानी वेखें आप इस वचन को पहले देखें खुबसूरत वचन ले परमेश्वर हमें हर एक चिज़में बहुतायत से देता है कि हम उसका आनन ले एक पिता का जो हिर्दा है वो कैसा होता है अगर आप तीसरा यह हुनना वचन दो पढ़ है तो हमारे स्वर्गी पिता की जो मन्शा है वो क्या है वहाँ हम इस तरह से पढ़ते हैं यह प्रेये मेरी यह प्रारत्वा है कि जैसे तू आत्मिक उन्नती करता जाता है वैसे ही हर एक बातों में उन्नत हो और भला चंगा रहे परमेश्वर चाहता है कि वो आपको संपन्ता दे इसी समय इस खुबसूरत गीत को सुनने के बाद हम इसके बारे में और मनन करेंगे तो आईए हम इस गीत को सुन ले जू तो आईए ही टीक बारे में और में और मन prior Lu में और एट की चू थैंगे Пजे। प्रेंस ब्रेंस जायो çaנ्या फिर सिन्हें कि नायो लैंन यो घाँ भी सब्सक्वा इने नब एल There is power in the name of Jesus To break every chain, to break every chain, to break every chain To break every chain, to break every chain, to break every chain All sufficient sacrifice, so freely given such a price For our redemption, heaven's gates swing wide There is power in the name of Jesus There is power in the name of Jesus There is power in the name of Jesus To break every chain, to break every chain, to break every chain My precious brothers and sisters, hope you enjoy the song Now we are going to meditate how we can receive blessings through the Lord Jesus Christ in our family life The word of God, if you read Philippians chapter 4 verse 19 अगर आप परमेश्वर के वचन में Philippians 4 वचन 19 को पढ़ें वहां लिखा है कि परमेश्वर अपने महिमा के उस धन के अनुसार जो मसी येश्य में है तुम्हारी हरे घटी पूरी करेगा अगर आप मत्ती 6 और उसके वचन 8 को पढ़ें तो परमेश्वर आपके हिरदय को जानता है स्वर्गी पिताप ने बच्चों के हिरदय की च्छों को जानता है और वही है जिसके पास आपके हरे घटी पूरी करने की सामर्त भी है तो हम कैसे उसके हाथ से हमारे हरे घटीों की पूर्ती प्राप करें मुझे ध्यान से सुनिए अगर आप मत्ती 6 और चन 33 पढ़ें वहां लिखा है कि पहले उसके राज और धर्म की खोज करो क्या आप अपने परिवार में परमेश्व की उपस्थिती को महतो देते हैं आप अपने जीवन को जाचे कितना समय आप उसकी उपस्थिती में गुजारने के लिए देते हैं कैसे आप हमेशा स्वर्गी पिता को खुश करने की कोशिश करते रहते हैं क्या जैसा दाउत का हिर्दे था वैसे आप उसे प्रसंद करना चाहते हैं यह सारे गलत काम में बिल्कुल नहीं करूँगा क्योंकि नहीं करने के दुबारा मैं परमेशों को खुश नहीं कर सकता अगर आप ऐसा ही सोचते हैं तो आप परमेशों को प्रसंद करने में सतर्क होगे दाउद, यूसुफ और दानियल जैसे अनेत जवानों की जीवनों को देख हैं वे हमेशा परमेशों को प्रसंद करने के लिए बड़े सतर्क रहते थे क्योंकि क्या होता है अगर आप ऐफिसियों तीन वचन बीस को पढ़ हैं जब आप प्रभू को देखते हैं और विश्वास करते हैं कि आप उसके द्वारा आशिश पाएंगे तो आपको कैसे आशिश देगा एफिसियों तीन वचन बीस जो है कहता है जब आप उससे मांगेंगे जब आप उससे पुकारेंगे तो वो आपके मांग और सोच से बढ़ करके कहीं ज़्यादा आपको जो है देने के लिए सक्षम है अपनी सावर्थ के द्वार वो ऐसा करेगा अपने ही जीवन के अनभाव से आए मैंसे आपको समझाओ कुछ साल पहले की बात है हमारे जीवन में भी कुछ आर्थिक सवस्याएं थी जो भी मेरे पती जो थे स्टेट बैंक अप इंडिया में एक बड़े अधिकारी थे लेकिन महने के बीसवे दीन के बाद हम कहते थे पैसे नहीं है अब हम क्या करेंगे क्योंकि मेरे जो पती थे अपने सालरी से अधिकार्श पैसा सिवकाई के लिए काम मिलाते थे तब हमने एक दिन ऐसा सूचा जब मेरे पती को तनख़ा दी जाएगी और जब उसे घर लेकर आएंगे हम तीनों जो है घुट्ले टेकेंगे और मेरे बेटे को सारा पैसा देंगे और हम भी उस पर हाथ रखेंगे और हम इस तरह से प्रार्ट न करते थे रभुजी हम इस पैसे को आपके हाथ में रखते हैं इस पूरे महने में कोई भी सवस्या नहीं होनी चाहिए आप हम पर धया करें हम पर खृपा करें और भजन बत्तिस बचन आठ के अनुसार से आपको हमारी अगवाई करनी है प्रभुजी क्योंकि हम बाइबल में यही पढ़ते हैं अगर आप बजन सेता 37 वचन 5 को पढ़ेंगे और निती वचन 3 और उसके 5 को भी तो वहां ऐसा लिखा है अपने रहा की चिंता परमेश्वर पर डालें मेरे मित्रों आप उझे ध्यान से सुनिए अपने रहा की चिंता परमेश्वर पर डालें और यहवा पर भरोसा भी रखें और वह हरे चीजों को आप के लिए पूरा करेगा हम अपने समस्याओं को परमेश्व के हाथ में रखना है और जब हमने ऐसा किया तो परमेश्वर ने हमारे परिवार की पुकार को हमारे उस चिंता को सुना और परमेश्वर ने मेरे पती को एक के बाद एक पदोनत्या दी और उसने उसके बाद हमारा अपना स्वैम का खुबसुदत मकान दिया कार दिया और कई आशिश्वर ने हाँ अगर आप परमेश्वर को देखें अगर उस पर विश्वास करें वो आपकी हरे गटी पूरी करेगा निश्य है आप इसा अनभाव कर सकेंगे और दूसरी बात परमेश्वर का वचन नीती वचन 28-20 में कहता है कि एक विश्वास यूग ये जन जो है वह आशिश्वर में बढ़ता चला जाएगा उससे किसी बात की घटी नहीं होगी हां हमें परमेश्व के प्रती विश्वास यूगी बने रहना है चली मैं अपने परिवारिक जीवन से आपको एक और अनभाव दूँ जब हमारा विवा हुआ मेरे पती की तनक्वा बहुती कम थी और उस पैसे से हम प्रतीमा अपना खर्चा नहीं चला पाते थे तो भी उसके बाद भी मेरे पती इस बात के लिए बड़े सजग रहते थे कि परमेश्व को अपना दश्वास दे वे और मैं उनसे कहती थी अगर इतना पैसा आप प्रभु को दोगे तो हम पूरे महने कैसा गुजारेंगे लेकिन वो ऐसा करने के लिए बड़े सजग रहते थे लेकिन मेरे में तरोस के कारण परमेश्व और हमारी हरे घटी को पूरा करने के लिए सजग थे इसी तरह से आपको विश्पास ही गवने रहना है परमेश्व के पास लाने के लिए आपको सजग रहना है और गरीबों को देने के लिए भी ये सारी चीज़ा प्रभु को प्रसंद करती है तो मेरे पती के आग्या कारिता के कारण परमेश्वर ने मैं बड़ी आशिशे दी मेरी जो मा थी वो बहुत ही धार्मी की फगरती की थी जो कुछ भी वचन से वो जानती थी उनके पालन करने के प्रती बड़ी ही सजग रहती थी और जब मेरे पिताजी उनके पास अपनी तनफाल आते थे वो उसे एक नोटबुक पर रखती हैं पहले परमेश्वर के लिए फिर दूद के लिए उसके बाद घर के किराय देने के लिए वो हर एक चीजों को अलग अलग लिगती है और वो वैसा ही करती है सारा पैसा काम मिलाने के बाद उसके बाद भी उनके पास पैसे रहती है और वो पैसा वो गरीमों को दिया करती थी वे उसके प्रशंसा करती और मेरे हाथ में कुछ भी नहीं था मैं जो थी बड़ी सोच दी थी चिंदा करती थी कि कैसे करें कैसे खाए लेकिन उसना मुझे हमेशा सही समय पर पैसे दी और उसके कारण से परमेश्वन ने बहुत आयत के साथ उन्हें आशिश दी और अपने जीवन के 77 साल तक उन्हें बड़े ही शांती पूरवक जीवन बिताया अब परमेश्व के सामर्थ उन्हें के चारों बच्चे आशिशित हुए मेरे प्रेय भाईयों और बहनों आप भी बिल्कुल वही करें परमेश्व के आग्या मानने के लिए आप सजग और सतर्क रहें आपको जो भी देना है वो परमेश्व को निश्चे देना है हमेशा परमेश्व से लिप्टे रहें और प्रारत्ना करें कि परमेश्व आपको हरे एक बातों में आशिश दे हाँ वो आपके हरे घटी को खुबसूरत तरीके से पूरी करेगा आपका घर परिवार एक आशिशित घर परिवार होगा लोग आशिरी करेंगे यह कैसे इतना जादा आशिशित है हाँ जब परमेश्वन ने में बहुती जादा आशिशन दी लोग हमेशा हमारा मजाक उड़ाते हैं क्योंकि हम परमेश्वन की आग्या मान रहे थे ओ प्रभु ने सच मुच आपको आशिश दी ये सारी आशिश निश्य परमेश्व से ही आई है जब हम प्रभु पर विश्वास करते हैं तोहां आप अपने लोगों के बीच एक गवाह ठरेंगे मेरे भाईयों और वहनों आप बहुत आएट के साथ आशिश द की जाएंगे अब आए हम एक साथ एक मन होकर प्रभु को निशारें ताकि हम उसके हर एक आशिशों को बहुत आएट के साथ अपने जीवनों में प्राप करें आए हम सब प्राढ़ न करें हमारे प्रेमी स्वर्गिये पिताजी ओ पिता आप कैसे अद्भुत परमेश्वर हैं आप अपने संतानों की हरे घटी को पूरा करना चाहते हैं ओ प्रभुजी देखिए आप हरे के उपर निगाह रखे हुए हैं वे रूर हैं क्योंकि उनके परिवारों में परिवारी काशिष्य नहीं है प्रभुजी आप ही एक है जो अपने शंतानों की हरे घटी को पूरा कर सकते हैं प्रभुजी इस समय भी वहां को निहार रहे हैं आपकी पस्तिती में वो घुत ने टेके व है प्रभु ओ पिता हरे एक आपके सामने खुद को दीन कर रहा है रवजी आप उन्हें अपना अनुग्रह दे उन्हें दे कि हरे एक उपर हरे एक परिवारों पर आपका अनुग्रह आ जाए इसी समय परिवार का हरे एक सल्द से आपकी अद्बुत आशिशों को पाए आपने का है मांगो और तुम्हें दिया जाएगा आपके लोग मांग रहे हैं ओ प्रभु मुझे आशिश दे कोई नहीं है जो मुझे आशिश देगा इस संसार में वेरी सहता करने वाल कोई नहीं ओ पिता आप अपने संतानों पर दया करें स्वामी अगर वे बिमार है उनके शरीरों को छूले वे चंगे हो जाए उसके द्वार अपने परिवारिक जीवन में आशिश पाए और उसके कारण से वे आनन्द और शांती को प्राप्त करें स्वामी अगर उनके पास नौकरी नहीं है आप इस घटी को पूरा करें पिता ऐसे जवान जो रो रहें उन आपने छूलें मेरे पास नौकरी नहीं पिता जी मुझ पर दया करिये जो रो रहें प्रभुजी आपने छूले ओ छूले स्वामी अच्छे नौकरी के साथ वो आशिश हों अच्छे जीवन साथी के साथ वो आशिश हों जिनके पास संतान नहीं और जिनके पारिवारिक जीवन वे शांती नहीं ऐसे लोगों को छूले पिता हर एक बहन को छूले जो रो रही है उनके गर्ब को आशिश दे इसी समय उनके गर्ब में एक संतान रखे उनकी सारी समस्याएं हमेशा के लिए चली जाएं वे जिनके पास शांती नहीं उन्हें अपनी शांती दे वो शांती जो सारी समझ से परे है उनके हिर्दै को भर दे हरे एक को जब वो आपको पुकारते हैं पिता जो भी उन्हें चाहिए उन्हें प्रदान करें क्योंकि आप उनके पिता है वो और कहां जाएंगे पिता जी कोई आशा नहीं आप ये उनकी एक महत्रा आशा है पिता हरे एक क्यों पर आप दया और अनुग्रह करें इसी घड़ी से उनका पारिवारिक जीवन नए सिरे से आशिशित हो जाए उन्हा आशिश दा प्रभू मेरे भाईयों और बहलों के लिए साब को पुकारती हो प्रभू हरे एक घटी को पूरी करें बहतायत के साथ वो आशिशित हो को हमेशा यही कहे आशिश है जिसने मेरी सहथा की आशिश है जो केवल मेरी सहता कर सकता है आशिवनों के दोरा आप के नाम को मेहमा मिले प्रभू उन्हें बहुतायत के साथ आशिश दे हैं ईश्यो के नाम में हम प्रारत न मांगते हैं आमीन मेरे प्रेए भाई और बहनों जैसे अपने परमेश्यो के वचन को सुना मैं जानती हूँ ईश्यो के द्वारा आप आशिशित हुए हैं इस बात पर विश्वास करें परमेश्यो ना आपको आशिश दी है आपके जीवन में चाहे जो भी घटी रही हो मेरे प्रेए भाई और बहनों हर एक छोटी से छोटी चीज़ को प्रभु जानता है आप हमेशा बस उसको निहा रहें उसके साथ जादा से जादा समय बिताँ है और जो कुछ आप उससे प्राप करें बस कहें धनिवाद इशिव इस भोजन के लिए आपका धनिवाद इस कपड़े के लिए आपका धनिवाद अच्छी नौकरी के लिए धनिवाद घर में शांती के लिए आपका धनिवाद जो भी आशिश आपने पाई धनिवाद कर परमेशो का परमेशो से हर एक आशिशो को पाने का यही एक रहस्य है मैं जानती हूँ परमेशो ने पहले यह आपको आशिश दी है इसले खुशो और आपको आशिष्टे आविट Marsha नृट एका है एक टेसे ब tänker स्थूब लगाओ के लाच चाहा है सूब विर लॉटू आष को आद सामान आशिए लॉट लॉटेछ विर लेस मुझा ज़िकास्या Hmim ज़िक ईानु नट रवख जगानु को कि přितओ तर रहर तर जटने को अटनी टो इलिप जगा लगङ़धार्टने कि दानुटने को जब विरő Auss sleeps, थे में आज करा वाद थे प्राट च्राणके अगींत का नड्ट तर रण्रा नंरे ठीぁ सिल्कून हो इस उसकति उसे नंगे हम or झाल्स बलंप वुदे तर लिटत खुड्साव कर लो यढ भी औररोम अ थे ली विल्बेर बाल्स नाद बैंन एक टूब वुडल्स टूल्साव में मों मrzy आजान वे लुड को कर लो में हाव्डयoph अई हुड़ वा जो बाघ्य को उड़ औी बाव प्रभ गुीत भूराइब टीकारण वेसे कर्शोंगा देखन लिजिसे हमें लोगात्ष इए जबाटने सब्टाइब करदोंगा है जै करण। आएजा लोगाकरणाब वेसे करदेशे हैं इंवर गुर्गाम् इंव प्रीजाश घट विल्टेट गॉज थून झाने लेच वग पेदाई थाई यूटत फूड़ की अवाटों फौट भाई कि अवाटनाब गॉड़ की नारीज़ारी प्रार राफवेशन लिए अख। वे प्लावटे साथ प्रेध लेज़ा टींवा विशेश कर दिल्ली संसत भवन के सामने स्थित राष्ट्रे प्रार्तन भवन एक विशिश प्रार्तन भवन है जहां पिछले पांच वर्षों से प्रार्तन युद्धा, देश की सम्रधी तथा देश के अग्मों को देश के चलाने के लिए इश्वरी ज्यान प्राप्ति हेतु प्रार्तन करते आ रहे हैं। इस प्रार्तन भवन की मुख्य विशेस्ता यहा है कि संपूर्ण भारत देश से आये प्रार्तन युद्धागन संसत भवन को देखते हुए 2400 घंटे संसत पर इश्वरी आशिश की प्रार्तन करते हैं। परमेश्वर के अनुग्रह और इश्यू बलाता है कि सभाग्यों की सहता से हम यह सेवकाई सफलता पुर्वक कर रहे हैं। चुकि पूरे भारत देश से लोग इस प्रार्तन भवन में प्रार्तन हेतु आ रहे हैं, अता हमें इस प्रार्तन भवन का विस्तार करना आवश्यक है। इस कारी हेतु हमें दो करूर रुपियों के आउशकता है और आज परियंत इस कारी में साहता करने वाले समझ सहभागियों के हम धन्यवादी है साथ ही इस योजना को पूर्ण करने हेतु आज हमें दो हजार सहभागी चाहिए जो प्रतिवेक्ती दस हजार रुपै का दान दे या चार हजार सहभागी चाहिए जो प्रतिवेक्ती पांच हजार रुपै का दान दे अथवा बीस हजार सहभागी चाहिए जो प्रतिवेक्ती एक हजार रुपए का अनुदान दे कर हमारी सहता करें आप अपने दान, चेक, ड्राप्ट या मनी ओर्डर अथवा EMO के द्वारा दे सकते हैं या फिर आप हमारी सुरक्षित वेबसाइट www.jesuscause.org पर जाकर भी क्रडिट कार्ड, डेबिट कार्ड अथ्वा नेट बेंकिंग के द्वारा दे सकते हैं अथ्वा आप अपने निकर्तम प्रारतना भावन में भी ब्यक्तिकत रूप से दान दे सकते हैं हमारा पता है Jesus Calls प्रारतना भावन 16. Dr. D.J. S. Dhinakaran Road Raja Annamalapuram Chanai Chai Shunya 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 Dhu Aat Jesus Calls Ministries has a deep burden for the broken hearted and is always praying for God's wonderful works in bringing smiles back to all people If you have received the touch of God through this program let us know so that we can glorify God together please write your prayer request to dr. Paul Dinekarin and his family and they will pray for you you can also look forward to a reply from the Dinekarins as they personally respond to your mail or email for prayers call 0 4 4 3 3 9 9 000 visit our website www.jesuscalls.org if you would like to partner with us in this great commission please support us through your prayer and contributions every month send your contributions to Jesus calls ministry 16 dr. D. J. Stinnakarin Road Chennai 600 028 contribute online at www.jesuscalls.org may the Lord be with you